नमस्कार, मैं हूं आपके साथ कोमल सिसोदिया, आप देख रहे हैं the News Launcher. Munna Qureshi ने उत्तर काशी के सिलक्यारा टनल से जिन इकतालीस जिंदगियों को बचाया, वो भी बिना ये सोचे कि वो किस जाति के हैं, किस धर्म से ताल्लुक रखते हैं। और उन इकतालीस जिंदगियों को बचाने के एवज में जब उनसे पैसे के लिए पूछा गया तो उन्होंने पैसे लेने से साफ इनकार कर दिया। आज जिस जाति और धर्म को लेकर चारों ओर हो हल्ला मचा हुआ है, जहां खुद देश के प्रधानमंत्री ये कहते हैं कि ऐसे लोगों की पहचान तो उनके कपड़ों से होती है। बता दें आपको कि मुन्ना कुरैशी भी उसी धर्म से आता है जहां राष्ट्रवाद, हिंदुत्व और सनातनी होने के नाम पे जो लोग देश में नफरत फैलाने का काम करते हैं। ऐसे लोगों के लिए एक बड़ा सबक है मुन्ना कुरैशी, जिसने इकतालीस जिंदगियों को बचाकर ये साबित कर दिया कि जाति और धर्म से बढ़कर अगर कुछ है तो वो है इंसानियत। अभी तीन दिन पहले ही उत्तर प्रदेश के सिद्धार्थनगर जिले की एक घटना है, जहां डुमरियागंज से सपा विधायक सैयदा खातून सिद्धार्थनगर के समय माता मंदिर गई थी और राम कथा में उन्होंने हिस्सा लिया और उनके जाने के बाद मंदिर को गंगा जल से उसका शुद्धिकरण किया गया। वहीं दो हज़ार सत्रह में जब योगी आदित्यनाथ मुख्यमंत्री चुनकर आए थे तो उस वक्त योगी महाराज ने सबसे पहला काम जो किया था वो था सीएम आवास को गंगा जल से शुद्ध करने का, और ये बात किसी से नहीं छुपी। लेकिन अब धर्म की नगरी काशी से एक मामला सामने आया है। दरअसल Varanasi के अस्सी घाट पर प्रसिद्ध सुबह ए बनारस के मंच पर सर्वधर्म समभाव कार्यक्रम आयोजित किया गया था, जिसके बाद वो विवाद की भेंट चढ़ गया। इस कार्यक्रम में हुई कव्वाली में सुबह ए बनारस के मंच से अली मौला और मोहम्मद गूंजा तो हिंदू संगठनों ने आपत्ति जताई इस पर और कार्यक्रम को रुकवा दिया, जिसके बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने मामले को शांत कराया और इसके बाद आगे का कार्यक्रम जारी रखा। आपको बता दें कि कल kashi में सुबह ए बनारस के मंच पर सर्वधर्म कार्यक्रम था और सर्वधर्म का मतलब ही सभी धर्मों को एक समान सम्मान प्रदान करना है। इस कार्यक्रम में फखरुद्दीन अली अहमद मेमोरियल कमेटी और मानव गो सेवा संस्थान प्रयागराज द्वारा आयोजित शहनाई वादन, सूफी कव्वाली, कवि सम्मेलन और सर्वधर्म समभाव को समर्पित जो कार्यक्रम था वो विवादों की भेंट चढ़ गया। इस मंच से जैसे ही भर दे झोली मेरी या मोहम्मद और अली मौला का गायन जैसे ही शुरू हुआ, वैसे ही हिंदू संगठन घाट पर इकट्ठा होने लगे और कार्यक्रम को रुकवा दिया गया। मोहम्मद और अली मौला जैसे शब्दों से संगठन को इतनी तकलीफ हुई कि आयोजकों को पुलिस बुलानी पड़ी।
इस दौरान हिंदू संगठन के कार्यकर्ताओं ने कहा कि आज ये कव्वाली कर रहे हैं, कल नमाज भी पढ़ेंगे, जिसके बाद कव्वाली का जो कार्यक्रम था वो वहीं रुकवा दिया गया। बाकी कार्यक्रम को आगे फिर से शुरू करवाया गया। वहीं इस जानकारी पर एसीपी भेलूपुर प्रवीण सिंह भी मौके पर पहुंचे और दोनों पक्षों से बातचीत की। कार्यक्रम के आयोजक और मानव गो सेवा संस्थान प्रयागराज के अध्यक्ष शफकत अब्बास पाशा ने बताया कि हम लोग ये प्रोग्राम करवा रहे हैं जिसमें सभी धर्म गुरुओं के साथ ये कार्यक्रम हो रहा है। इसकी शुरुआत भजन से हुई और फिर कव्वाली शुरू हुई तो कव्वालों ने भर दे भर दो झोली मेरी या मोहम्मद से शुरू किया और इस आयोजन में संकट मोचन के महंत विश, विशंभर नाथ मिश्रा भी मौजूद रहे। जैसे ही कव्वाली शुरू हुई वैसे ही हिंदू संगठनों का ये नागवार गुजरने लगा और वो अस्सी घाट पर इकट्ठा होने लगे। कव्वाली अली मौला गा रहे थे तो तभी पहुंचे हिंदू संगठन के लोगों ने इसे रुकवाया। आयोजकों ने पुलिस बुलाई तो हिंदू संगठन के कार्यकर्ताओं ने कहा कि ये सुबह ए बनारस का मंच है जहां रोजा जहां रोजाना हनुमान चालीसा और रामायण का पाठ होता है, यहां हम अली मौला नहीं होने देंगे। इस पर आयोजकों ने कहा कि पहले भजन से ही शुरुआत हुई है और उस, उसके पहले शहनाई पर शिव स्तुति हुई, तो वो इसका प्रमाण मांगने लगे, जिसके बाद कव्वाली बंद कर दी करा दी गई और उसके बाद आयोजकों ने कवि सम्मेलन शुरू कराया। वहीं मौके पर भारी पुलिस फोर्स तैनात कर दी गई। आज देश में जो लोग राष्ट्रवाद, हिंदुत्व और सनातन के नाम पे राजनीतिक रोटी सेकने वालों के लिए मुन्ना कुरैशी और वकील खान के साथ साथ रैट माइनर्स की पूरी टीम, जिसमें आठ मुसलमान थे, उनसे आज लोगों को ये सीखने की जरूरत है कि देश नफरत से नहीं प्यार से चलता है और अब सब मिलकर देश आ, हम सब मिलकर देश को आगे ले जा सकते हैं। आपको बता दूं कि उत्तर काशी टनल में जो लोग फंसे थे वहां तो कोई मुस्लिम नहीं था। अगर ऐसे लोग अपने आप को राष्ट्रवादी बताते हैं तो चले जाते टनल में उन इकतालीस लोगों को बाहर निकालने के लिए। जरूरत के समय यही लोग कहीं बिल में छुपे होते हैं, फिर सामने आते हैं तो मुन्ना कुरैशी जैसे लोग, वकील खान जैसे। मैं एक बार फिर पूछना चाहूंगी कि ये राष्ट्रवादी संगठन और राष्ट्रवादी उस वक्त कहां और किस बिल में छुप गए थे? क्यों नहीं गए उन इकतालीस मजदूरों को बचाने के लिए? उस वक्त उनका राष्ट्रवाद कहां छुप गया था? शर्म आनी चाहिए ऐसे राष्ट्रवादियों को जो सर्वधर्म समभाव वाले देश में माहौल बिगाड़ने के लिए हमेशा से ही मौके की तलाश में रहते हैं। शर्म आती है ऐसे लोगों पर। याद कीजिए देश के महान शहनाई वादक उस्ताद बिस्मिल्लाह खान जी को, वो भी उसी kashi के ही थे और उन्होंने कभी भी ऐसा नहीं कहा कि मैं किसी अन्य धर्म या जाति के लोगों के यहाँ शहनाई बजाने नहीं जाऊंगा। वो तो सभी धर्मों के लोगों के यहाँ उनके कार्यक्रमों में जाते थे। फिलहाल आज के इस वीडियो में हम यहीं विराम लेते हैं, लेकिन आगे भी आपके लिए इसी तरह की खबरें लगातार लेके आते रहेंगे। News Launcher को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। नमस्कार।